Hey guys welcome back to Immortal Gaming. तो आज हम फिर से भाई ark eternal का एक और नया एपिसोड लेकर आए और हमने लास्ट एपिसोड में अपने लिए भाई काफी बेहतरीन चीज को टेम किया था। और ये पता नहीं भाई ये क्या चीज है जो भाई मुझे पहली बार दिख रही है भैंस की भाई है क्या तू। ओके इसको भाई मैं कुछ बिगाड़ नहीं सकता। तो भाई हमने लास्ट एपिसोड में अपने लिए भाई मिडनाइट शेडो को टेम किया था जो भाई कतई खतरनाक वाला है। और इस पे भाई मैंने अपना ट्रैक आर्मर लगा दिया जो भाई मुझे मिला था लास्ट एपिसोड में, मीन्स ऑफलाइन में मिला था, जिसको भाई मैंने लगा दिया है। और एक कतई खतरनाक वाला, अगर आपने वो एपिसोड नहीं देखा ना लास्ट वाला, तो भाई मैं बोल रहा हूँ आपने कतई खतरनाक वाला कंटेंट मिस कर दिया है, क्योंकि भाई इसको टेम करना भाई इतना ईजी नहीं था। और इसके लिए भाई मैंने काफ़ी ज़्यादा पापड़ बेले थे, बट भाई इसको टेम करने के बाद जो मज़ा आया, जो फीलिंग है ना, आपके साथ शेयर नहीं कर सकता, इतनी भाई गंदी वाली फीलिंग आ रही है, क्योंकि भाई मैं किसी भी डायनो को एक ही फटके में मार सकता हूँ। भाई मैं आज आपको भाई इसका डेमो दिखाने वाला हूँ, बट थोड़ी देर के बाद। इससे पहले भाई मैं आपको एक और चीज़ दिखा देता हूँ। तो भाई मैं आप देख लो भाई इटर्नल, अबे नहीं, जो भाई इटर्नल वाला है ना, उसमें भाई मैं दिखा देता हूँ एक चीज़। तो भाई अपने पास काफ़ी बढ़िया रिसोर्स हो गया है, मतलब भाई किधर गए भैंस की भाई, जिसको भाई मैं काफ़ी दिनों से फार्म कर रहा हूँ। तो भाई देख लो अभी फाइनली भाई seven seven hundred and twenty two heart हो गए हैं और सेवन हंड्रेड एंड फोर्टी अपने पास डीएनए हो गए, जो भाई इधर से भाई मैंने क्राफ्ट किए, जिसमें से भाई मुझे मिले हैं। क्योंकि भाई इसको क्राफ्ट करना इतना आसान नहीं है, बट इसको क्राफ्ट करने के बाद काफ़ी ज़्यादा भाई हार्ट और सब मिलते हैं। तो भाई इजीली मेरे पास इतने हो गए हैं। और अभी भाई हमने लास्ट एपिसोड में इस बंदे को लगाया था, जिसको भाई मैं क्या ही बोलूँ भाई, इसमें इतना खतरनाक रिसोर्स फार्म होता है ना, मैं बता देता हूँ। तो भाई अपना ये जो रेड क्रिस्टल है, ब्लू क्रिस्टल है और भाई ये जो ऑरेंज क्रिस्टल है वो किसी काम का नहीं है। उसको भाई मैं इधर अगर रखता हूँ ना, तो भाई ये जो क्रिस्टल है वो भाई इसमें कन्वर्ट हो जाता है ग्रीन क्रिस्टल में, जिसका यूज़ हम भाई एरो और सब क्राफ्ट करने में कर सकते हैं। जो ये वाला अल्फा वाला पॉइजन एरो है ना, उसको क्राफ्ट करने में कर सकते हैं। और अगर आप अल्फा वाले पॉइजन एरो को इसमें डालते हो तो भाई आपको भाई ये बढ़िया वाले प्राइम पॉइजन एरो मिलते हैं, जो भाई काफ़ी खतरनाक चीज़ है। उसी वजह से भाई मैंने इधर पांच लगा दिए, मीन्स ए वाला लगा था, उसके अलावा मैंने फोर और लगा दिए, जो भाई कतई खतरनाक वाले हैं, क्योंकि भाई मैंने सब में डाल दिए अल्फा वाले एरोज और उसको प्राइम वाले एरो कन्वर्ट करने में भाई लगा दिया है। और बाकी सारे भाई मैंने, अबे सब में वो डाला तो था यार, अबे आया नहीं क्या? तो भाई मैंने सब में भाई इधर वो डाला था, क्या बोलते हैं ये सब रेड और सब क्रिस्टल डाले थे, बट आया नहीं। और पता नहीं भाई लास्ट वाले बेरी का क्या यूज़ है, वो भाई मैं बाद में देख लूँगा, क्योंकि भाई मैंने अब तक देखा नहीं है उसी वजह से। तो भाई मैं पहले सब में भाई हंड्रेड ट्रांसफर कर देता हूँ, मैं भी ये लास्ट में कर सकता हूँ, इसमें मैं भी नहीं कर पाऊंगा क्योंकि, अरे भाई कर सकता हूँ मैं भी, मेरे को क्यों लग रहा है भाई ये जो फर्स्ट में इसमें से उठा रहा है। हाँ मैंने सोचा ही था भाई इसमें से ही उठा रहा है भैंस की भाई, मैं इधर ट्रांसफर कर रहा हूँ और एक दूसरे में से भाई उठा रहे हैं, और इसमें भाई है या नहीं है। चलो भाई इसमें तो है भाई, मैं इसमें से उठा के सब में डाल देता हूँ भैंस की भाई, मुझे ही मामू बना रहे हैं। चलो भाई ग्रीन वाले चाहिए, ग्रीन वाले इसको इधर ही रखते हैं, बाकी सब में डाल देते हैं भाई हाफ हाफ करके। भाई चार इसे करने वाले हैं भाई सबके।
वैसे तीन ही हिस्से करने वाले हैं क्योंकि भाई चौथे हिस्से की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि भाई ऑलरेडी भाई मैंने एक में डाल रखा है उसी वजह से, तो एक में कम आएगा, बट फिर भी भाई इसको काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है, तो भाई कोई दिक्कत की बात नहीं है क्योंकि भाई इसको होने में आई थिंक सो भाई फाइव या टू मिनट से भाई ज़्यादा लगता है, तो उसी वजह से ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होती। और इसमें भाई मैं इटर्नल वाली बेरी और थेज डाल देता हूँ, मैं भी काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बन जाएगी, मैं भी मुझे नहीं पता क्या बनता है। तो भाई ये भाई ये बेरी रही, थेज किधर है भैंस की भाई? थेज में भी मेरे पास नहीं होगा ऐसा क्यों लग रहा है मेरे को? और है मेरे पास काफ़ी ज़्यादा है, कोई ज़्यादा दिक्कत की बात नहीं है। इसको भाई चार हिस्से में कट कर देते हैं और जो थेज है उसको भी चार हिस्सों में कट कर देते हैं। वैसे भाई मुझे क्राफ्ट करने के लिए बाद में चाहिए होगा, बट फिर भी भाई अभी भाई एक हिस्सा इधर रख देते हैं क्योंकि भाई मैंने सब में डाल रखा है, मीन्स एक में डाल रखा है उसी वजह से। चलो भाई इसमें भी डाल देते हैं जल्दी से, और लास्ट वाला जो भाई ये वाला है उसमें डाल देते हैं। और बाकी भाई इसमें ऑलरेडी मैंने डाल रखा है, तो भाई देख लो इसमें थाउजेंड थाउजेंड ऑलरेडी डाल रखे हैं, तो भाई ज़्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसमें भाई क्या बनता है वो मुझे एक बार देखना है, अगर भाई किसी में भी कंप्लीट हुआ है ना तो भाई मैं देख लेता हूँ। जो भाई एरो क्राफ्ट हुए वो तो भाई मुझे पता है। मैं भी भाई इसमें से भाई क्रिस्टल बनता है मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि अब तक भाई इसमें दो आई थिंक सो यूज हो चुके हैं, हुए या नहीं हुए पता नहीं लग रहा। तो भाई जो भी इसको क्राफ्ट होने देते हैं क्या होगा मुझे नहीं पता, बाद में पता लग जाएगा। तो भाई आज हम जाने वाले हैं अपने लिए भाई एक बेहतरीन वाला रेक्स को टेम करने के लिए, जो भाई पॉइजन वाला होने वाला है। इसको भाई मैं टेस्ट दिखा देता हूँ आप लोगों को, इस पे करूंगा। जो भाई लो लेवल वाला हो ना, जो भाई मुझे टेम नहीं करना उस पे करूंगा। इधर भाई ये इनमें से भाई एक बंदा तो इधर घूमता रहता है भैंस की, भाई ये वाला रहा है क्या? नहीं ये प्राइम वाला भाई इसको बचा के रखना है क्योंकि बाद में भाई ये टेम होने के लिए काम आएगा उसी वजह से। तो भाई इधर रैप्टर की सेना है, इस पे भाई मैं ट्राई करके देख लेता हूँ। तो देख लो भाई एक ही फटके में 2.9 मिलियन मिली डैमेज इंक्रीज हो रहा है। तो भाई मैं इसको भी दिखा देता हूँ। अरे भैंस की लगा ही नहीं, इस पे दिखा देते हैं। चलो अल्फा वाले पे भाई ऐसे ही 2.5 2.2 मिलियन इंक्रीज हो रहा है। अगर भाई मैं थोड़ा सा भाई इस पे डाइविंग डैमेज दिखाऊं ना तो थोड़ा सा मैं भी ज़्यादा हो सकता है। नहीं भाई 2.9 ही हो रहा है। अरे नहीं इसको नहीं मारना था भाई, इसकी मर गया। और एक तो भाई ये लैंड करने के बाद नहीं करता। और इस पे भाई काफ़ी सारे और अटैक है, जो सी वाला अटैक है ना वो भाई six million seven point four million damage increase कर रहा है। वो द एक भाई मैंने लास्ट में देखा था तब भी सिक्स मिलियन कर रहा था। जो भी एक कतई खतरनाक वाली चीज़ है अपने पास। तो अभी भाई किसी भी डायनो से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम किसी भी डायनो को पेल सकते हैं इजीली। तो भाई आज हम जाने वाले हैं अपने लिए एक फायर वाले रेक्स को टेम करने के लिए, जो भाई काफ़ी दिनों से भाई इधर अटका का अटका रहा है और भाई मुझे इसको टेम करना है काफ़ी दिनों से, उसी वजह से भाई मैं इधर आया हूँ। वैसे भाई इसको मैं भी भाई हम चार फटके में मैं भी अनकॉन्शियस कर सकते हैं, तो भाई मुझे वेट करना पड़ेगा थोड़ा सा। वो तो भाई इतनी ज़्यादा स्पीड से भाई काय को गया उसके नज़दीक। वैसे ये बंदा कुछ बिगाड़ तो नहीं पाएगा मैं भी मेरा।
चल भाई दूसरा फटका लग गया। इसमें एक्चुअली भाई और 500 के इंक्रीज होता है टोर पर, मैं भी उससे भी ज़्यादा कर रहा है, मुझे नहीं पता। अगर इसका हेडशॉट लग जाए ना तो कतई भाई इसकी हेल्थ काफ़ी कम हो जाएगी। अबे भैंस की भाई कैसे? ओके फाइनली लग गया। मैं भी भाई इस ट्री पे टकरा गया होगा, उसी वजह से भाई मिस हो गया। भैंस की ये बंदा कतई खतरनाक वाला दिख तो रहा है, मैं भी भाई हमें हो जाएगा, मीन्स अपने पास काफ़ी खतरनाक वाला मीन्स फायर डैमेज वाला हो जाएगा। मैं भी ये फायर करता हूँ, अगर नहीं कर रहा ना तो भाई मुझे गंदा लगेगा। मैं क्या ही बोलूँ भाई अभी। अभी भाई ये चार फटके में तो टेम नहीं हुआ, मुझे थोड़े से ज़्यादा चाहिए हो गया, क्योंकि 400 में भी 400 के टोर पर इंक्रीज कर रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है अभी के लिए। मैं कुछ कह नहीं सकता। इसके साथ मैं भी भाई इसका यूज़ कर, अरे भाई इसमें भाई नॉर्मल वाले भी यूज़ कर सकते थे भैंस की भाई, अब मुझे पता नहीं था यार, पहले अगर पता होता ना तो भाई इसका यूज़ करता। कोई नहीं चलो भाई इसका भी कर लेते हैं। वैसे भाई एक एपिसोड में मैं भी भाई फोर हम क्राफ्ट कर सकते हैं उसको, क्योंकि भाई ऑलरेडी भाई मैंने उस पर बनाने के लिए रख दी है, तो भाई ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होगी मेरे को। तो भाई इससे ही अनकॉन्शियस करते हैं, क्योंकि भाई मैं, मैं नहीं चाहता भाई ज़्यादा भाई मैं उसको वेस्ट करूँ। वैसे भाई ज़्यादा टोर पर भी नहीं बचा उसी वजह से, वरना तो भाई मैं उसका भी यूज़ कर लेता। वैसे भाई मेरे पास एस एन एन वाली लॉन्ग नेक थी, पता नहीं भाई मैंने आई थिंक सो ग्राइंड कर दी गलती से, क्योंकि भाई मुझे अभी चाहिए थी एस एन एन वाली लॉन्ग नेक, जो भाई मुझे अभी नहीं मिल रही। और मेरे पास काफ़ी ज़्यादा भाई वो है, क्या बोलते हैं भैंस की भाई ये मेरे पास, अबे मेरे पास एरो ही नहीं बचे भैंस की, मुझे नहीं पता था भाई मैंने सारे के सारे ट्रांसफ़र कर दिए। पहले भाई इसको भाई इधर लैंड कर देते हैं, चल लैंड हो जा जल्दी से भाई, इसको भाई चल लेके जा, एक वाला लेके जा। और वैसे भाई मुझे दो और मारने पड़ेंगे मैं भी, मेरे को लग रहा है जिस हिसाब से भाई इसका टोर पर स्लो इंक्रीज हो रहा है ना, उस हिसाब से मेरे को लग रहा है काफ़ी ज़्यादा एक्चुअली भाई मैंने वेस्ट कर दी है एरोज। अभी हो जा भाई, कितने और खाएगा मेरे। अबे नहीं यार, एक के लिए भाई ये तड़पा रहा है मेरे को। मेरे पास है क्या भाई कोई एली? अरे नहीं मेरे पास कुछ भी नहीं है जिससे भाई मैं इसको अनकॉन्शियस कर पाऊँ। मीन्स ए वाले है भाई, इससे कर लेते हैं। मैं नहीं चाहता भाई उस वाले को भाई मैं बिना फालतू का भाई वेस्ट करूँ। वैसे भाई इससे भाई फोर्टी के इंक्रीज होगा तो भाई मैं भी हो जाएगा, ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं होगी। भैंस की भाई एग्रो कैसे हो रहा है, जैसे भाई उसके नीचे उतरा तो भाई एग्रो होने लगा। वो दयक ब्रो डरा मत साले। चलो भाई मैं भी हो जाएगा, अगर नहीं हुआ तो भाई मेरे पास अभी कुछ और नहीं बचा, ये बचा है बट उसके लिए लॉन्ग नेक नहीं है मेरे पास, तो भाई मुझे मजबूरन भाई इसको ही वेस्ट करना पड़ेगा। और हो गया फाइनली, थैंक गॉड मैंने वेस्ट नहीं किया और हो गया ये बंदा। भाई अभी नेक्स्ट एपिसोड में भाई इसका जो एरोज है वो भी लेके चलूंगा, क्योंकि भाई मैं नहीं चाहता ये एरोज गलती से और भैंस की इसका फ़ूड लेवल देख लो भाई, काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हो गया है। इसके लिए फाइव इटर्नल प्राइम मीट चाहिए हो गया, जो भाई मैं भी मेरे पास है। चलो भाई फाइव ही बचे थे। अबे कैसे नहीं, अबे खा लिया क्या मेरे? वो नहीं खाया। चलो भाई हो गया। तो भाई ये इजीली टेम हो जाएगा। और प्राइम मीट भाई एक्चुअली जो प्राइम है ना वो मीट क्राफ्ट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, उसी वजह से भाई मैं इसको दे रहा हूँ। अभी भाई मेरे पास काफ़ी ज़्यादा रिसोर्स हो गए ना, उसी वजह से। अबे हो जा स्टॉप भैंस की भाई, इसकी स्पीड कितनी खतरनाक वाली है। अगर भाई इसका सेडल क्राफ्ट करके इसको ट्राई किया ना, मज़ा आ जाएगा। मतलब मैं देख लेता हूँ भाई इसकी स्पीड क्या होगी। पहले तो भाई इधर चलते हैं और नेक्स्ट एपिसोड से भाई एक एलिमेंटल लाइटनिंग वाला डायनो भाई हमारे साथ लेके चलेंगे, क्योंकि भाई मैं नहीं चाहता बिना फालतू के भाई मैं वो वेस्ट करता रहूँ अपना एरोज, क्योंकि भाई हमारे पास काफ़ी ज़्यादा बचे नहीं है अभी के लिए। ये जो क्या बोलते हैं पॉइजन वाले हैं, प्राइम पॉइजन वाले, वो वाले, उसी वजह से। तो भाई रेक्स का सेडल इसमें में भी होगा। और भाई मेरे पास एशियन वाला है, वैसे किसका है? अल्फा इंडोमिनस रेक्स का है भैंस की भाई। रहने दो भाई, इसमें अल्फा वाला ही क्राफ्ट होता है, इसमें भाई नॉर्मल वाला क्राफ्ट हो जाता है। इसको जल्दी से क्राफ्ट कर लेते हैं और एक ही क्राफ्ट करना भैंस की भाई। भाई इतने सारे क्राफ्ट करके किधर जाऊंगा, हंड्रेड क्राफ्ट करने के लिए बोल रहा था। और इसको भाई इधर डाल देते क्योंकि भाई इसमें बनता रहेगा अपना डायनो आर्ट और वो सब। चलो भाई इसको भाई क्राफ्ट करने के लिए रख दिया है। मैं भी मुझे थोड़ा सा भाई फिश मीट क्राफ्ट फार्म करने जाना पड़ेगा, इसमें था। चलो भाई इसमें से जल्दी से भाई ये ले लेते हैं। और अपना जो रेक्स है, जो भाई मैं भी नहीं भाई ये वाला नहीं है भाई, अपना रेक्स किधर गया? ये वाला है। चलो भाई इसको जल्दी से निकालते हैं बाहर और इस पे जल्दी से मीन्स दे देते हैं इसको जल्दी से अपना सेडल। और इसको भाई ट्राई करने के लिए एक्चुअली भाई मैं नीचे ही चलता हूँ। वैसे भाई नीचे थोड़ा सा पंगा हो सकता है क्योंकि भाई उधर काते ही खतरनाक वाले डायनो घूम रहे हैं और मैं रेक्स पहली बार में उधर ट्राई नहीं करना चाहता, उसी वजह से मैं भी भाई इधर नहीं इधर ट्राई कर सकते हैं क्योंकि भाई इधर इतने खतरनाक नहीं घूम रहे हैं, फायर के सामने फायर ही मिल रहा है। भाई ये वाला थोड़ा सा पंगा दे सकता है। वैसे भाई अपना जो अबे जिराफ था क्या? अरे फायर वाला जिराफ है भाई, ये कतई भाई खतरनाक वाला दिख रहा है, बट इसको भाई मैं अभी टेम नहीं कर सकता। क्यों नहीं कर सकता मैं बाद में बताता हूँ, क्योंकि भाई इसका लेवल कम है ना, उसी वजह से। अबे भैंस की भाई वो मर गए मर गए। अरे मुझे लगा ही था मेरे पे अटैक करेगा भैंस की भाई, मैं उतरना नहीं चाहता था, मुझे डायरेक्ट ही उस पर बैठना था, बट नहीं हुआ। कोई नहीं, चलो भाई मैं जल्दी से स्पॉन होता हूँ। वैसे भाई मुझे रेक्स को वो भी खिलाना पड़ेगा, फाइंड डायनो ट्रैकर, मैंने गलती से दोनों में नहीं खिलाया, तो भाई थोड़ा सा पंगा हो सकता है। वैसे वो कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा किसी भी डायनो का, बट फिर भी भाई मैं नहीं चाहता कोई भी डायनो अपना मर जाए बिना फालतू का। और इसमें भाई फाइंड करने पे कुछ भी नहीं आ रहा, मुझे लगा ही था। कोई नहीं, चलो भाई इसको पहले तो ड्रॉप कर देते, जो भाई मुझे नहीं चाहिए बिना फालतू के। भाई स्किन एक तो आती रहती है और अपने पास, चलो भाई thank God अपने पास ग्रिफिन बचा हुआ है। चलो भाई अभी अल्फा वाले को लेके चलते हैं। और भाई मैं अपने मार दिया क्या? वो मार नहीं दिया भैंस की भाई। चल भाई क्रायो हो जा बेटे, चल क्रायो हो जा। ओके हो गया फाइनली। अभी चलते हैं भाई इस पे। बैठ गया, thank God बैठ गया। पहले भाई इसका वैसे ही सी से कुछ नहीं कर रहा, एक्स से कुछ नहीं कर रहा, राइट क्लिक से। ओ भैंस की भाई, what the heck bro, इतना खतरनाक डैमेज। पहले भाई राइट क्लिक से, लेफ्ट क्लिक से भाई ट्वेल्व के कर रहा है, राइट क्लिक से कितना कर रहा है, ज़्यादा नहीं कर पा रहा है इस पे। मतलब मुझे देखना पड़ेगा कितना इंक्रीज कर सकते हैं इसका मिली डैमेज। भाई ये पोशन भी खिला देते हैं थोड़े से भाई। अब भी देखते हैं प्राइम वाला रेप्टर पे ट्राई करके, क्योंकि भाई मुझे नहीं पता वो प्राइम वाला रेप्टर कितना भाई इस पे डैमेज कर पाएगा। वैसे कितना हेल्थ है उसका, और वन पॉइंट वन। भाई भैंस की भाई कतई खतरनाक वाला है। What the heck, क्या मजाक कर रहे हो क्या प्राइम वाले रेप्टर पे? और सिक्सटी के ही डैमेज कर रहा है what the heck bro. मतलब मैंने तुझे क्या समझा था और तू क्या निकला भैंस की। और ऊपर से अपने डायनो पे भी फायर लगा रहा है और उसको भी हेल्थ मिली डैमेज दे रहा है थोड़ा सा। कोई नहीं, चलो अभी क्या ही कर सकते हैं इसको भाई मुझे मारना पड़ेगा, क्योंकि भाई इससे काफ़ी ज़्यादा लेवल अप होगा उसी वजह से। चलो पहले तो भाई इसका मैं बढ़ा देता हूँ थोड़ा सा मिली डैमेज और, क्योंकि भाई मैं नहीं चाहता ये बंदा ज़्यादा टाइम लगाए इसको मारने में। और ट्वेंटी वन भाई, भाई कैसे तू भाई कैसे स्पॉन हो गया भाई रैक्स भाई, मतलब इतना गंदा कैसे हो सकता है कोई भी बंदा। अबे आना भाई रेप्टर थोड़ा सा इधर आ जा भाई, उस पे ही करो ये बंदा। ओ ओ भैंस की भाई, अरे बाप रे बाप भाई ये बंदा तो कतई खतरनाक निकला। वैसे मैं ट्वेंटी वन के कर रहा हूँ और ये बंदा मुझे फाइव के एट के कर रहा है, मतलब कम नहीं कर रहा है ये बंदा, ज़्यादा ही कर रहा है। देख लो भाई एट के डैमेज कर रहा है, जो भाई काफ़ी ज़्यादा ही होता है वैसे भाई। अगर भाई मैं फायर वाला रेप्टर नहीं, मीन्स फायर वाला रेक्स नहीं होता ना, तो मैं अब तक मर चुका होता दूसरे वाले डायनो को लेके। अबे भैंस की भाई क्या बंदा है ले, मैंने गलती से भाई इसके पंगा ले लिया। वैसे भाई मुझे इसको टेम करना चाहिए था, बट इसको टेम करने के लिए मुझे ऊपर से भाई थोड़ी सी तकलीफ होती, उसी वजह से मैंने इसको मारने का सोचा। और फोर ही लेवल इंक्रीज हुआ। वो देख भाई क्या बात हुई। कोई नहीं चलो जो भी है, काफ़ी मज़ा आया इसको टेम करके। और वैसे भाई ये फायर काफ़ी तगड़ी वाली छोड़ रहा है, देख लो भाई ये। वो भाई क्या खतरनाक दिख रहा है। वैसे भाई इसका मिली डैमेज देख के भाई आप लोगों को पसंद नहीं आया होगा। वैसे भाई मुझे इतना ज़्यादा पसंद नहीं है, बट वैसे थोड़ा सा पसंद आया। चलो भाई इसको क्रायो करते हैं। वैसे भाई मुझे वो दे देना चाहिए था फाइंड डायनो ट्राई कर, क्योंकि भाई मैं नहीं चाहता फिर से बंदा गुम हो जाए मेरे से गलती से। अभी कैसे पड़ रहा है भैंस की भाई। भाई इसमें एरो थे यार, मैंने बिना फालतू के भाई एरो उठ इसमें से उठा ही नहीं। वैसे वो वाले मैंने ज़्यादा वेस्ट नहीं किए तो ज़्यादा कोई दिक्कत की बात नहीं है। इसको भाई क्रायो करना पड़ेगा मेरे को। अबे भैंस की भाई ये वाला बंदा पीछे लगा हुआ था, उसी वजह से भाई वो बंदा मतलब चिल्ला रहा था कब से। अभी भाई जल्दी से उसको निकालते हैं, क्योंकि भाई मैं नहीं चाहता मैं बिना फालतू का मर जाऊँ बीच रास्ते पे।
भैंस की साल है, निकलना इधर से, काय को परेशान कर रहा है मेरे को। चलो भाई इसको भाई मैं वो भी दे देता हूँ, किधर गया फाइन राइनो ट्रैकर, चल गटक ले, और ये वाला भी तू ले ले, अबे हो जा। चलो भाई इससे मुझे थोड़ा सा मैं भी लेवल अप में काम आता है, मैं भी मुझे नहीं पता, और इसकी स्पीड काफ़ी बढ़िया है एक्चुअली। तो भाई इधर ही अपना एपिसोड ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना एंड इस चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना। और अगर हो सके तो अपने जो फायर वाले रेक्स है उसके लिए भी कमेंट सेक्शन में जाके नाम बढ़िया से लिख देना। अभी हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और टेक केयर।